BPSC Maker के इस नए एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में 13 दिसंबर 2022 से संबंधित बिहार करंट अफेयर्स और साथ ही राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं से करंट अफेयर्स के जितने भी प्रश्न बनेंगे संबंधित सारी जानकारी आपको विस्तार पूर्वक दिया जाएगा। एक बार पुनः आप सभी छात्रों को बता दूं कि इस श्रृंखला के सारे वीडियो आपके बिहार के सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। वर्ष 2022 के मंथली करंट अफेयर्स के पीडीएफ की बात करें तो ये आपका नवंबर तक का अपडेट किया जा चुका है। आप BPSC Maker ऐप के थ्रू ये तमाम पीडीएफ फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं। और आपको ध्यान रखना करंट अफेयर्स कोर्स में एक ऑफर भी ऑन गोइंग है। ये ऑफर की जो वैधता है यानी कि आप इस ऑफर का लाभ उठाकर इस कोर्स को ज्वाइन कर पाएंगे। इसकी जो अवधि है ये 15 दिसंबर 2022 है। इस तिथि तक आप इस करंट अफेयर्स के कोर्स को मात्र और मात्र एक सौ रुपये में प्राप्त कर पाएंगे, जो कि आगामी एक वर्ष तक यहाँ पर आपको मटेरियल मिलेगा। और साथ ही साथ जो निःशुल्क मटेरियल होंगे वो 2021 और 2022 का पूरा का पूरा मंथली पैकेज यहाँ से आपको मिल जाएगा। अब यहाँ पर हम आ चुके हैं पिछले वीडियो के प्रश्न पे। ये प्रश्न आपसे हमने पिछले वीडियो में पूछा था। ये प्रश्न था कि हाल ही में फोर्ब्स द्वारा जारी विश्व की 100 सबसे शक्तिशाली महिलाओं की सूची में कितनी भारतीय महिलाएं हैं। संबंधित सारी जानकारी यहाँ से आपको दिया गया था और आपको हमने बतलाया था कि इसमें कुल मिला के भारत की छह महिलाएं शामिल हैं। भारत के दृष्टिकोण से देखें तो निर्मला सीतारमन इसमें छत्तीसवें स्थान पर थी, भारत में ये पहले स्थान पर थी। तो ये सारी बातें हमने आपको विस्तार पूर्वक बतलाया था। I hope कि आपको ये सारी बातें याद हो। डेली करंट अफेयर्स वाले इस श्रृंखला को आप लोग जरूर फॉलो कीजिएगा। निसंदेह ये आपकी तैयारी को बेहतर बनाएगा और आप औरों से बेहतर स्कोर कर पाएंगे एग्जाम में। इन सारी बातों का यहाँ पर ध्यान रखना। अब चलते हैं हम यहाँ पर आज की इस वीडियो के पहले प्रश्न पे। बिहार करंट अफेयर्स के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण प्रश्न है। ये प्रश्न की निम्नलिखित में से बिहार में कहाँ हाल ही में 11 दिसंबर 2022 को संसद खेल प्रतियोगिता का आयोजन किया गया? इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा बिहार में जो इसका आयोजन हुआ है ये पश्चिमी चंपारण के बेतिया में हुआ है। तो ऐसे में आपको ध्यान रखना ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। अब यहाँ पर अगर हम इस प्रश्न के एक्सप्लेनेशन की बात करें तो इसमें हमारा पहला पॉइंट है कि स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया को या फिर स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया से ग्रामीण प्रतिभा को जोड़ने के लिए केंद्र सरकार ने एक अनूठी पहल की है। और आपको ध्यान रखना है कि इस पहल के तहत लोकसभा क्षेत्र में संसद खेल स्पर्धा का आयोजन किया जाएगा। ये पहल कुछ दिन पहले शुरू किया गया था, हालांकि अभी हाल ही में इसकी शुरुआत हुई है पश्चिमी चंपारण बिहार से। यहाँ पर आगे बहुत सारी जानकारी लिखी गई है, जैसे कि आपको ध्यान रखना है हाल ही में इसकी शुरुआत बिहार के पश्चिमी चंपारण लोकसभा क्षेत्र से हुई है। यहाँ से ध्यान रखिए पश्चिमी चंपारण के बेतिया से इसकी शुरुआत हुई। अब इसका उद्घाटन की हम बात करें तो इसका उद्घाटन बिहार के पूर्व उद्योग मंत्री सैयद शाहनवाज हुसैन और भाजपा प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल द्वारा किया गया। नोट कीजिएगा। हम बात करें यहाँ पर उद्योग मंत्री शाहनवाज हुसैन की, तो जब शाहनवाज हुसैन बिहार के उद्योग मंत्री थे तो उसी दौरान आपको ध्यान रखना कि बिहार ने एथेनॉल नीति को लागू किया था। और आपको इस बात की जानकारी हमने कई बार दिया है कि एथेनॉल नीति को लागू करने वाला भारत का पहला राज्य है अपना बिहार। इसके अतिरिक्त शाहनवाज हुसैन जब बिहार के उद्योग मंत्री थे तो उस दौरान इन्होंने बिहार में लेदर और टेक्सटाइल पॉलिसी को भी मंजूरी दिया था। अब यहाँ पर हम बढ़ते हैं अगले पॉइंट पे। हमारा अगला पॉइंट है कि वर्तमान में बिहार के उद्योग मंत्री कौन है। हालांकि इसकी सम्मिलित सारी जानकारी हमने आपको विस्तार पूर्वक दिया था। इस पॉइंट में आपको ध्यान रखना है कि वर्तमान में बिहार के उद्योग मंत्री हैं समीर कुमार महासेठ। चलते हम यहाँ पर अगले दूसरे प्रश्न पे, लेकिन इस बात का ध्यान रखेंगे 16 अगस्त 2022 को नीतीश कुमार की अध्यक्षता में जो नया मंत्रिमंडल गठन हुआ है, मंत्रिमंडल का जो गठन हुआ है बिहार में, ऐसे में इनसे संबंधित एक वीडियो हमने चैनल पर अपलोड किया था। बिहार का नया मंत्रिमंडल क्या है, कौन से मंत्री को कौन सा विभाग सौंपा गया है, ये सारी जानकारी हमने इस वीडियो में आपको दिया है। आप BPSC Maker यूट्यूब चैनल के टॉपिक स्टडी या फिर कह सकते हैं टॉपिक स्टडी प्लेलिस्ट में जाकर वहां पर तमाम वीडियो को देखकर अपनी तैयारी को एकदम से बेहतर बना सकते हैं। अब यहाँ पर हम आ चुके हैं दूसरे प्रश्न पे। ये प्रश्न भी अति महत्वपूर्ण है। ये प्रश्न कि हाल ही में किस कैडर के सभी आईएएस अधिकारियों को 31 जनवरी 2023 तक अपनी संपत्ति का ब्यौरा ऑनलाइन देने का आदेश दिया गया है, किस कैडर के आईएएस अधिकारी को? तो ऐसे में यहाँ पर इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि बिहार कैडर के आईएएस अधिकारी को ये आदेश दिया गया कि 31 जनवरी 2023 तक अपनी संपत्ति, जो भी अचल और चल संपत्ति है, सभी का ऑनलाइन ब्यौरा प्रस्तुत करें। हालांकि इसकी जानकारी यहाँ पर हमने लिखा है, आपको ध्यान रखना हाल ही में बिहार कैडर के सभी अधिकारियों को 31 जनवरी 2023 तक स्पैरो सॉफ्टवेयर के जरिए अपनी संपत्ति का ऑनलाइन ब्यौरा प्रस्तुत करने का आदेश दिया है। हालांकि यहाँ पर एक कंडीशन यह भी है जो कि आपको ध्यान रखना है कि तमाम अधिकारियों को उनकी या फिर अपनी चल एवं अचल संपत्ति का लेखा जोखा 31 दिसंबर 2022 तक समाप्त हो रहे वर्ष के आधार पर देना होगा। तो इसी आधार पर सारा का सारा ब्यौरा ऑनलाइन प्रस्तुत करना होगा बिहार कैडर के सभी आईएएस अधिकारियों को, और ये प्रक्रिया जो होगी ये स्पैरो सॉफ्टवेयर के माध्यम से किया जाएगा। तो ये सारी बातों का यहाँ से आपको ध्यान रखना है। हम चलेंगे यहाँ पर अगले प्रश्न पे। अगला हमारा तीसरा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किन्हें हाल ही में भारतीय ओलंपिक संघ की पहली महिला अध्यक्ष बनाया गया या फिर नियुक्त किया गया है? तो सारे विकल्पों के आधार पर या फिर इस तस्वीर को भी देखकर आप समझ चुके हैं, इसका राइट आंसर होगा पीटी उषा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अब यहाँ पर हम बात करते हैं इसके एक्सप्लेनेशन की। तो आप यहाँ पर ध्यान रखेंगे कि भारत की उड़नपरी नाम से प्रसिद्ध पीटी उषा को भारतीय ओलंपिक संघ का नया अध्यक्ष बनाया गया है। नोट कर लीजिएगा, पीटी उषा को भारत का उड़नपरी नाम से भी जाना जाता है। आप लोग आज भर किसी तरह मैनेज कीजिएगा, साइड में काम चल रहा है बिल्डिंग का, तो ऐसे में बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही है, तो बस आप लोग पढ़ाई पे फोकस कीजिएगा, कंटेंट पे फोकस कीजिएगा, थोड़ा सा आज भर मैनेज कीजिएगा। कुछ प्रॉब्लम है जिस वजह से थोड़ी सी परेशानी हमें भी उठानी पड़ रही है और आपको भी उठानी पड़ सकती है, तो इतना मैनेज आप लोग जरूर कर लीजिएगा। और यहाँ पर हम बढ़ते हैं अगले पॉइंट पे। हमारा अगला पॉइंट है कि इस प्रकार पीटी उषा भारतीय ओलंपिक संघ में चुने जाने वाली पहली महिला अध्यक्ष बन गई है। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इस प्रश्न के एग्जाम में पूछे जाने की प्रबल संभावना प्रतीत हो रही है। नोट कर लीजिएगा, जो नई वाली कॉपी आपने तैयार किया था अड़सठवीं BPSC करंट अफेयर्स के लिए। इसमें हमारा अगला पॉइंट होगा कि जुलाई 2022 में तत्कालीन राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने ओलंपिक एथलीट पीटी उषा को अन्य तीन व्यक्तियों के साथ राज्यसभा के लिए मनोनीत किया था। इसकी जानकारी हमने आपको विस्तार से दिया था। और साथ ही साथ पीटी उषा को भारत की महानतम एथलीटों में से एक माना जाता है और उन्होंने अब तक कुल तेईस पदक जीते हैं, जिनमें कि चौदह स्वर्ण पदक शामिल है। अपने करियर की यहाँ पर बात किया जा रहा है। और साथ ही साथ आपको ध्यान रखना है, वे मूल रूप से केरल की रहने वाली है, ये भी एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। ठीक है, बिहार बोर्ड के किसी कक्षा में पीटी उषा से संबंधित एक कह सकते कहानी का भी जिक्र किया गया है। वो पहले की पुस्तक में आती थी, अभी शायद नहीं आता होगा। जब हम लोगों ने पढ़ा था तो उस समय इनसे संबंधित एक एक स्टोरी था, I think वो हिंदी में था या कोई और अन्य सब्जेक्ट में था, ये तो मुझे याद नहीं, लेकिन इनसे संबंधित एक कहानी संग्रह जरूर था शामिल बिहार बोर्ड की पुस्तकों में। अब यहाँ पर हम चलते हैं अगले प्रश्न पे। हमारा अगला होगा चौथा प्रश्न। ये प्रश्न है कि हाल ही में मोपा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा खबरों में है, बताएं कि यह किस राज्य में अवस्थित है। ये यहाँ से प्रश्न पूछा गया। तो ऐसे में मोपा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा की बात करें तो आपको ध्यान रखना ये संबंधित है गोवा से। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। अब यहाँ पर आपको इनसे संबंधित सारी जानकारी मैं देने वाला हूँ, सभी बातों को ध्यान रखेगा। तो पहला पॉइंट है कि हाल ही में पंद्रहवें व मौजूदा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गोवा में मोपा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का उद्घाटन किया है। हालांकि इस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा की बात करें तो इस एयरपोर्ट की आधारशिला नवंबर 2016 में नरेंद्र मोदी के द्वारा ही रखी गई थी। आपको ध्यान रखना, वर्ष 2016 के नवंबर महीने में इस एयरपोर्ट की आधारशिला प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा रखी गई थी। अब यहाँ पर देखिए बात हुई है गोवा की, तो गोवा के बारे में हालांकि और भी कई सारे फैक्ट हमने आपको बतलाया है। जैसे कि अभी हाल ही में तिरपनवा भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का जो आयोजन हुआ, ये गोवा में ही आयोजित किया गया था। ऐसे ही बहुत सारे प्रश्न हैं हाल ही के दिनों में बने हैं, वो सारी बातें, सारे प्रश्नों की जानकारी आपको इसी डेली करंट अफेयर्स श्रृंखला के अंतर्गत दिया गया है। हालांकि यहाँ पर हम कुछ अन्य फैक्ट की बात करें गोवा से संबंधित, तो ऐसे में ध्यान रखेंगे भारत की आज़ादी के पश्चात भी गोवा पुर्तगालियों के कब्जे में रहा था। भारत में जो यूरोपीय कंपनियों का आगमन हुआ था उनमें से सबसे पहले जो कह सकते हैं यूरोपीय कंपनी थी जो भारत आई थी, ये थी ये था पुर्तगाली। और आपको ध्यान रखना है कि वास्को डी गामा ने भारत की खोज की थी चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में, और वे केप ऑफ गुड होप के रास्ते भारत आया था, जो कि कालीकट के तट पर पहुंचा था और वहां के शासक जमोरिन के द्वारा उनका भव्य स्वागत किया गया था। और एक जानकारी हमने आपको ये भी दिया था, अगर हम बात करें यहाँ पर वास्को डी गामा की, तो वास्को डी गामा ये पुर्तगाली ही थे। तो ऐसे में आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि भारत में जो यूरोपीय कंपनियों का भी आगमन हुआ था, इस दृष्टिकोण से भी पहली कंपनी थी पुर्तगाली।
अब यहाँ पर हमारा अगला पॉइंट है कि 19 दिसंबर 1961 को गोवा को पुर्तगालियों से मुक्त कराया गया था। गोवा लिबरेशन डे मनाया जाता है 19 दिसंबर को प्रत्येक वर्ष। इसके पीछे यही उद्देश्य है कि जो मुक्त हुआ था गोवा पुर्तगालियों से, ये 19 दिसंबर 1961 को ही मुक्त हुआ था। और अगला पॉइंट है कि उसके बाद दमन और दीव के साथ मिलाकर केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया था गोवा को। हालांकि गोवा की मूल रूप से स्थापना की बात करें, जो उन्हें स्वतंत्र राज्य का दर्जा मिला था, तो 30 मई उन्नीस सौ सत्तासी को गोवा को पूर्ण राज्य का दर्जा प्राप्त हुआ था। ये सारी बातें बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार यहाँ से एग्जाम में प्रश्न बने हैं। और आप लोग जानते हैं गोवा की राजधानी है पणजी और यहाँ की जो राजकीय भाषा ये है कोंकणी। अगला हमारा यहाँ पर पांचवा प्रश्न है कि हाल ही में लॉन्च की गई पुस्तक मिरेकल्स ऑफ फेस योगा के लेखक कौन है। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है और यहाँ पर इस प्रश्न के हम राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा मानसी गुलाटी, यानी कि ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर है। आप यहाँ पर इस पुस्तक के कवर पेज को भी देख सकते हैं, मिरेकल ऑफ फेस योगा इस पुस्तक का नाम है। ऐसे में यहाँ पर हम इसके विस्तृत जानकारी की बात करें तो मनस्वनी की संस्थापक मानसी गुलाटी ने हाल ही में दिसंबर 2022 में अपनी पुस्तक मिरेकल्स ऑफ फेस योगा का विमोचन किया है। ये यहाँ से ध्यान रख लेना है। अब यहाँ पर कंप्लीट सूची हमने शामिल किया जो कि 2022 में लिखित पुस्तकों की है और उनसे संबंधित लेखकों की, जो कि एग्जाम में पूछे जाने की संभावना यहाँ से बन रही है। तो आप यहाँ से रिवाइज करेंगे, हालांकि हमने इसकी जानकारी पहले भी आपको दिया था। तो now you breathe की जानकारी हमने देते हुए आपको बताया था, इसके लेखक है राखी कपूर। साथ ही साथ हमारा अगला होगा the hero of tiger hill, इसके लेखक है कैप्टन योगेंद्र सिंह यादव। नेक्स्ट होगा कश्मीर 370 के साथ और बाद, इसके लेखक हैं जितेंद्र दीक्षित। अगला है हे राम टू जय श्री राम आनंद वर्धन सिंह। नेक्स्ट हमारा हो जाएगा टॉम ऑफ सैंड गीतांजलि श्री। अगला हो जाएगा गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा, इसके लेखक नवदीप सिंह गिल। नेक्स्ट है कि बिरसा मुंडा जनजाति नायक धर्मेंद्र प्रधान, साथ ही साथ how to live your life, इसके लेखक है रस्किन बॉन्ड। ये सारे संबंधित है 2022 से, सभी को आपको ध्यान रखना है। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट भी जरूर ले लीजिए, यहाँ से आप रिवीजन करेंगे तो ये चीजें आपके, आपके लिए लंबे समय तक याद रखने में सक्षम हो पाएगी। नेक्स्ट हम चलते हैं छठे प्रश्न पे। ये प्रश्न की हाल ही की घोषणा के अनुसार 8 से 10 जनवरी 2023 से आयोजित होने वाले 17वें प्रवासी भारतीय दिवस की मेजबानी कौन सा शहर करेगा? तो इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा, हालांकि इसकी जानकारी हमने थोड़ी सी पहले भी आपको दिया था, तो हाल ही की घोषणा के आधार पर आपको ध्यान रखना है मध्य प्रदेश का इंदौर इसकी मेजबानी करेगा। तो ऐसे में ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। नोट कीजिएगा, नवीनतम घोषणा के अनुसार 8 से 10 जनवरी 2023 तक इंदौर 17वें प्रवासी भारतीय दिवस की मेजबानी करेगा और इसे 17वें संस्करण में दक्षिण अमेरिकी देश गुआना के राष्ट्रपति डॉक्टर मोहम्मद इरफान अली मुख्य अतिथि होंगे। मोस्ट मोस्ट ये पॉइंट है, जो गुयाना के राष्ट्रपति हैं डॉक्टर मोहम्मद इरफान अली, ये मुख्य अतिथि के तौर पर इसमें शामिल होने वाले हैं, जो कि इंदौर में ये आयोजित होना है 17वां संस्करण।
और यहाँ पर हमारा अगला पॉइंट है कि सत्रहवें प्रवासी भारतीय दिवस की थीम क्या है। एग्जाम में पूछे जा सकते हैं ये सारी बातें। तो इसका जो थीम है ये डायस्पोरा, अमृत काल में भारत की प्रगति के लिए एक विश्वसनीय भागीदार, ये इसका निर्धारित थीम है 2022 का। हमारे यहाँ पर अगला पॉइंट है कि इस दिन को प्रवासी भारतीय दिवस के रूप में क्यों चुना गया। तो इस दिन अर्थात 9 जनवरी 2015 को महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटे थे। उनका जहाज एसएस अरब 9 जनवरी 1915 को मुंबई में डाक किया गया था और इसी दिवस के अवसर पर, इसी के सम्मान में 2003 से भारत सरकार प्रत्येक वर्ष 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाने का फैसला किया है। तो इसी कड़ी में 9 दिसंबर 2022 को आयोजित होगा इसका सत्रहवां संस्करण। मुख्य अतिथि होंगे गुयाना के राष्ट्रपति मोहम्मद इरफान अली। अगला सातवां प्रश्न कि वर्ष 1971 में ढाका में भारत और बांग्लादेश के बांग्लादेश भारत द्वारा, देखिए यहाँ पे प्रश्न मैं रिपीट कर रहा हूँ, वर्ष 1971 में ढाका में भारत द्वारा बांग्लादेश को दी गई मान्यता को चिन्हित करते हुए हाल ही में मैत्री दिवस की कौन सी वर्षगांठ मनाई गई है? तो देखिए यहाँ पर इसका जो राइट आंसर होगा ये हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि हाल ही में इसकी इक्यावनवीं वर्षगांठ मनाई गई है। अब यहाँ पर इनसे संबंधित हम फैक्ट की बात करें तो भारत सरकार द्वारा ढाका में वर्ष 1971 में बांग्लादेश को मान्यता दी गई थी और इसी को चिन्हित करते हुए मैत्री दिवस की इक्यावनवीं वर्षगांठ 6 दिसंबर 2022 को ढाका में भारतीय दूतावास द्वारा आयोजित किया गया। नोट कीजिएगा, 1971 में यह मान्यता दी गई थी भारत द्वारा बांग्लादेश को। हालांकि आपको इस बात का ध्यान रखना, बहुत सारे लोग जानते भी होंगे, जिसमें भारत और पाकिस्तान का बंटवारा हुआ था उन्नीस सौ सैंतालीस में, तो बांग्लादेश का कोई भी अस्तित्व नहीं था। बांग्लादेश को जो अस्तित्व मिला है, आपको ध्यान रखना है कि बंटवारा के समय भारत और पाकिस्तान के, तो ये बांग्लादेश से पाकिस्तान का ही एक अंश हुआ करता था। ये सारी बातें यहाँ से ध्यान रखना आपको। हम यहाँ पर अगले पॉइंट की बात करें तो 6 दिसंबर को मैत्री दिवस के रूप में मनाने का जो निर्णय लिया गया, ये आपको ध्यान रखना है मार्च 2021 में लिया गया था और इस वर्ष 2022 में 6 दिसंबर को इसका इक्यावनवां वर्षगांठ मनाया गया है। और यहाँ पर देखिए हमारा एक पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है जो खबरों में है, जानकारी हमने हालांकि आपको दिया था। ये पॉइंट है कि हाल ही में खबरों में रहा चीन कुकी समुदाय, जो कि बांग्लादेश से भागकर आए हुए एक समुदाय है, और इसको लेकर हमने आपको जानकारी दिया था कि मिजोरम सरकार ने इसे भोजन, राहत और आश्रय प्रदान करने की घोषणा किया था। ये सारी बातें आपको याद होगा। चूंकि अब यहाँ पर बात हुई है मिजोरम सरकार की या फिर मिजोरम राज्य की, तो ऐसे में मिजोरम से संबंधित कुछ पॉइंट या फिर एक पॉइंट हमने यहाँ पर शामिल किया है जो कि अति महत्वपूर्ण है। अभी हाल ही में केंद्र सरकार शिक्षा विभाग की एक रिपोर्ट आई थी और इस हालिया रिपोर्ट के अनुसार भाषा पर खर्च करने के मामले में, भाषा की जो पढ़ाई होती है इस पर खर्च करने के मामले में नवीनतम रिपोर्ट के आधार पर मिजोरम पहले स्थान पर है। बिहार के दृष्टिकोण से देखें, बिहार जो भाषा के आधार पर या फिर भाषा के शिक्षा पे जो खर्च कर रहा है, इसके मामले में बिहार जो है ये अपना बिहार तीसरे स्थान पर है। ये यहाँ से आपको नोट कर लेना है। चलिए अब यहाँ पर हम चलेंगे अगले प्रश्न पे, लेकिन उससे पहले आपको जानकारी दे दूं, वैसे छात्र जो घर बैठे रहकर बीपीएससी एग्जाम की तैयारी में लगे हैं, ध्यान रखेंगे आपका जो बीपीएससी प्रारंभिक परीक्षा प्रस्तावित है ये 12 फरवरी 2023 को प्रस्तावित है। अब आपके पास समय का अभाव है, ऐसे में आप अपनी तैयारी को फाइनल टच दीजिए, तैयारी का आकलन कीजिए। BPSC Maker आपके लिए लाया है बासठ दिनों का एक टेस्ट सीरीज प्लान, जिसमें कि 50 आपका फुल लेंथ टेस्ट होगा और 12 आपका करंट अफेयर्स का सेक्शनल टेस्ट है। इसके माध्यम से आप अपनी तैयारी का सही तरीके से आकलन कर पाएंगे और आप ये जान पाएंगे कि आगामी एग्जाम के दृष्टिकोण से आप कितने प्रिपेयर हैं। और साथ साथ आप यहाँ पर यह भी ध्यान रखेंगे कि जितने भी सेट आपके छूट चुके हैं तो इसके लिए आपको किसी भी प्रकार की कोई चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ पर जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये तमाम चीज़ें आपको इस कोर्स में मिलने वाली है। ये मटेरियल बेस्ड कोर्स है जो कि आप यहाँ पर सभी चीज़ों को देख सकते हैं। हालांकि इसके अंतर्गत जो मटेरियल आपको प्रोवाइड किए जा चुके हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये तमाम करंट अफेयर्स का जो सम्मिलित कोर्स है वर्ष 2021 से अब तक का, वो आपको यहाँ पर monthly monthly wise, daily wise और ईयरली वाइज अपडेट कराया गया है। और इसके अतिरिक्त हम बात करें बिहार जीके की, तो बिहार जीके का भी पीडीएफ यहाँ पर आपको दिया गया है। साथ ही अदर सेक्शन से भी यहाँ पर नोट्स आपके लिए उपलब्ध कराए गए हैं, जो कि प्री स्पेशल डिजाइन है आपके बिहार के बीपीएससी या फिर अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए, मूल रूप से वैसी परीक्षाएं जो बिहार में आयोजित होने वाली है। तो तमाम नोट्स यहाँ से आप लोग डाउनलोड करें, ये चीज़ें यहाँ से आपको ध्यान रखना है। बेहतर तैयारी आप यहाँ से BPSC Maker के साथ कर सकते हैं। अब यहाँ पर हम आज के अगले प्रश्न पे, हमारा अगला आठवां प्रश्न है कि किस राज्य सरकार ने राज्य के दिव्यांगों के लिए अलग विभाग का गठन करने का फैसला किया है। ये फैसला अभी हाल ही में किया गया है महाराष्ट्र सरकार के द्वारा। तो ऐसे में ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। अब यहाँ पर आपको जानकारी दे दूं कि हाल ही में महाराष्ट्र सरकार ने दिव्यांग लोगों के लिए एक नए दिव्यांग कल्याण विभाग के गठन की घोषणा किया है। हालांकि अब तक की बात करें तो हालांकि वर्तमान में दिव्यांगों के लिए कल्याणकारी गतिविधियों का जिम्मा सामाजिक न्याय विभाग के पास है, जो कि इनके लिए शिक्षा, प्रशिक्षण और पुनर्वास की देखरेख करता है। तो एक दिव्यांग कल्याण विभाग के गठन का फैसला अभी हाल ही में महाराष्ट्र सरकार द्वारा किया गया। अब देखिए यहाँ पर बात हुई है महाराष्ट्र की, तो महाराष्ट्र से संबंधित कुछ पॉइंट है। सितंबर 2022 का ये पहला पॉइंट है कि सितंबर 2022 में हवा में जलवाष्प से पीने योग्य पानी में जलवाष्प को पीने योग्य पानी में बदलने के लिए भारतीय मध्य रेलवे ने मुंबई महाराष्ट्र में मेघदूत नामक मशीनें स्थापित किया था। ये यहाँ से आपको ध्यान रखना है। मेघदूत नामक मशीन जो मुंबई महाराष्ट्र में स्थापित हुआ है, इसका कार्य क्या है आपको ध्यान रखना है कि हवा में जो जलवाष्प मौजूद है उसे पीने योग्य बनाया जाना ही इसका उद्देश्य है। सितंबर 2022 में इसे स्थापित किया गया था। नेक्स्ट पॉइंट है कि भारतीय अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेले के इकतालीसवें संस्करण, जो कि आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पर बिहार, झारखंड और महाराष्ट्र, महाराष्ट्र की चर्चा भी इसीलिए यहाँ पर हमने शामिल किया है कि जो इकतालीसवां संस्करण जो आयोजित हुआ भारतीय अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेले का, आपको ध्यान रखना दिल्ली के प्रगति मैदान में इसका आयोजन हुआ था और इसमें तीन राज्य भागीदार राज्य के रूप में शामिल था। इनमें था बिहार, झारखंड और मध्य प्रदेश। और इसका जो आयोजन तिथि है भारतीय अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेले के इकतालीसवें संस्करण की, ये 21 से 27 नवंबर 2022 के मध्य ये आयोजित किया गया था प्रगति मैदान नई दिल्ली में। और इसका थीम क्या है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा। इसका थीम था वोकल फॉर लोकल और लोकल टू ग्लोबल। ये 2022 का इकतालीसवें संस्करण का इसका निर्धारित थीम था। अगला चल, अगला प्रश्न हमारा यहाँ पर नवा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कहाँ सत्ताईसवां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल का आयोजन किया गया है? तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा ये होगा तिरुवनंतपुरम, जो कि केरल की राजधानी है, यहीं पर इसका आयोजन किया गया है। आपको यहाँ पर जानकारी दे दूं कि हाल ही में केरल की राजधानी तिरुवनंतपुरम में सत्ताईसवां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल का आयोजन किया गया। हालांकि हम बात करें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल की तो इसका तिरपनवां संस्करण अभी हाल ही में गोवा में आयोजित हुआ था। लेकिन वहीं पे हम बात करें यहाँ पर सत्ताईसवां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल का, तो इसका जो आयोजन तिथि है ये 9 से 16 दिसंबर 2022 है। और साथ ही साथ यहाँ पर बात हुई है केरल की, तो केरल से संबंधित कुछ पॉइंट है, जैसे कि बिहार के दृष्टिकोण से हमने यहाँ पर इस पॉइंट को शामिल किया है। सितंबर 2022 में केरल के कालीकट में आयोजित इक्कीसवीं जूनियर नेशनल वुशु चैंपियनशिप में बिहार टीम ने एक स्वर्ण, एक रजत और पांच, पांच कांस्य अर्थात कुल मिलाकर सात पदक अपने नाम किया था। ये जानकारी आपको याद होगा, रिवीजन पर्पज से इसे याद रखना आपको। साथ ही साथ एक पॉइंट ये भी है कि हाल ही में भारत के तीन शहर UNESCO global network of learning cities में शामिल किया गया। ये तीन शहर हैं त्रिशूर, नीलांबुर और वारंगल। इनमें से दो शहर जो संबंधित है ये केरल से संबंधित है। इसी चीज को यहाँ पर हमने लिखा कि नीलांबुर जो शहर है ये केरल का एक प्रसिद्ध इको टूरिज्म डेस्टिनेशन है, जबकि वहीं पे हम बात करें त्रिशूर की तो त्रिशूर केरल की सांस्कृतिक राजधानी है। एग्जाम में पूछे जा सकते हैं त्रिशूर जो कि केरल की सांस्कृतिक राजधानी, इन्हें अभी हाल ही में या फिर इसे अभी हाल ही में UNESCO global network of learning cities में शामिल किया गया है। जबकि इसके अतिरिक्त हम बात करें एक और शहर वारंगल की, तो तेलंगाना की बात करें यहाँ पर तो तेलंगाना का ये समृद्ध सांस्कृतिक विरासत वाला शहर है, इसका नाम है वारंगल, जो कि इस सूची में या फिर इस अवार्ड में इन्हें भी शामिल किया गया है। अब यहाँ पर हम चलते हैं अगले दसवें प्रश्न पे। ये प्रश्न के निम्नलिखित में से किस तिथि को विश्व पर्वत दिवस मनाया गया? तो प्रत्येक वर्ष की तरह इस वर्ष भी विश्व पर्वत दिवस 11 दिसंबर 2022 को मनाया गया है। ऐसे में आप यहाँ पर ध्यान रखेंगे प्रत्येक वर्ष की तरह इस साल भी 11 दिसंबर 2022 को पहाड़ों के महत्व के विषय में जागरूकता बढ़ाने के लिए अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस मनाया गया। और यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि इक्कीस इक्कीस नवंबर के 11 दिसंबर को इस दिवस को मनाने की घोषणा जो भी थी संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा 2003 ईस्वी में किया गया था। और वर्ष 2022 की विश्व पर्वत दिवस की निर्धारित थीम क्या है? तो वुमन मूव माउंटेन, ये 2022 का इसका निर्धारित थीम है, नोट कर लीजिएगा। अगला होगा हमारा यहाँ पर ग्यारहवां प्रश्न। ये प्रश्न कि निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार ने नौकरियों के लिए एक नया एआई यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित कौशल पोर्टल तैयार किया है? तो इसका जो कह सकते हैं तैयार, इसको जो तैयार किया गया ये कर्नाटक सरकार द्वारा तैयार किया गया। तो ऐसे में जो इसका राइट आंसर बनेगा ये होगा ऑप्शन नंबर ए। आप यहाँ पर जो देख रहे हैं इस लोगो को, ये कर्नाटक सरकार का लोगो है। जबकि हम बात करें बिहार का लोगो का, तो बिहार का लोगो है या फिर बिहार का जो राजकीय चिन्ह है यह है दो स्वास्तिक के बीच में बोधि वृक्ष है। ये सारी जानकारी हमने आपको विस्तार पूर्वक दिया था, तो नोट कीजिएगा इसका right answer option number B यानी कि कर्नाटक। अगला हमारा बारहवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसी भारतीय महिला क्रिकेट टीम का नया बल्लेबाजी कोच नियुक्त किया गया है। आप यहाँ पर इन्हें इस तस्वीर में देख सकते हैं, इनका नाम है ऋषिकेश कानिटकर, यानी कि ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। आपको ध्यान रखना, हाल ही में ऋषिकेश कानिटकर को महिला क्रिकेट टीम का नया बल्लेबाजी कोच नियुक्त किया गया है और जो उनकी नियुक्ति हुई है, आपको ध्यान रखना, उन्होंने मौजूदा कोच रमेश पवार का स्थान लिया है। तो आज के करंट अफेयर्स की क्लास में इतना ही, और जो आपको मैंने जानकारी दिया था ऑफर के बारे में, BPSC Maker ऐप को प्ले स्टोर से डाउनलोड करके वहां पर जाकर के आप इस ऑफर का भरपूर लाभ उठा सकते हैं। अब यहाँ पर हम आज के आज के इस वीडियो के प्रश्न पे, आज के इस वीडियो का हमारा प्रश्न है कि हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा किस देश के साथ करेंसी स्वैप एग्रीमेंट किया गया है। इसकी सम्मिलित जानकारी हमने आपको विस्तार पूर्वक दिया था, बताएं इसका राइट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।